हेलो गाइस, फिर से बहुत बहुत स्वागत करता हूं अपने YouTube channel triple R English zone के अंदर। और आज हम करने जा रहे हैं बीए ऑनर्स इंग्लिश के बच्चों के लिए एक मज़ेदार tragedy जिसका नाम है Dr Faustus और लिखी हुई है Christopher Marlowe जी के द्वारा। ये जो क्वेश्चन है ये एग्जाम में 13 से 16 नंबर का आता है, तो अगर ये सब आप लिखेंगे तो आपको फुल मार्क्स मिलेंगे। तो वीडियो जो है बहुत ही सिंपल लैंग्वेज में होगा जो कि आसानी से आपको समझ आ जाएगा। वीडियो शुरू करने से पहले हम Christopher Marlowe जी का थोड़ा इंट्रोडक्शन पढ़ लेते हैं जिससे स्टोरी समझने में आसानी होगी। देखिए, Dr Faustus is one of the best tragedy written by Christopher Marlowe. Tragedy क्या होता है? ऐसी घटना जिसका अंत जो है वो बहुत दुखदायक हो, यानी अंत में बहुत ही दुख घटना घटी हो, उसे हम tragedy कहते हैं। यानी Dr Faustus जो है वो Christopher Marlowe जी के लि-, द्वारा लिखी गई एक बड़ी ही दुखंत tragedy है। The full title of this play is the Ironical history of the life and death of Dr Faustus. आगे है Christopher Marlowe is one of the best shining star in the Elizabethan age, यानी एलिजाबेथन एज के अंदर Christopher Marlowe जो हैं वो चमकते सितारे के रूप में उभरे हैं। He lived a short life, वो बहुत कम समय में जिए और जल्द ही उनकी मृत्यु हो गई थी। बट इन हिज लाइफ, लेकिन अपनी लाइफ के अंदर he wrote some powerful essays, songs, play and sonnets. लेकिन अपनी लाइफ के अंदर उन्होंने कुछ powerful essays, songs, play and sonnets लिखे थे, which is counted a great works of Elizabethan age, जो कि एलिजाबेथन एज के अंदर उनके ग्रेट्स वर्क के रूप में काउंट होते हैं। He also a member of University Wits, वो यूनिवर्सिटी विट्स के भी मेंबर रह चुके थे। यूनिवर्सिटी विट्स टॉपिक की हमने अलग से वीडियो बनाई हुई है, तो आप जाकर चैनल पर विजिट कर कर वीडियो को देख सकते हैं। His most famous plays are, यानी उनके जो वर्क्स थे, उनके प्लेस थे जो मोस्ट फेमस थे वो हैं टैम्बुरलेन, Dr Faustus जो कि हम पढ़ रहे हैं, the Jew of Malta, Edward second, tragedy of Dido. ये सब उनके फेमस वर्क थे, फेमस प्लेस थे। अब पढ़ते हैं tragedy कि tragedy के अंदर है क्या, जो कि Christopher Marlowe की लिखी हुई है। देखिए, Dr Faustus, a well respected German scholar, grows dissatisfied with the limits of tradition form of knowledge. यानी जो Dr Faustus थे वो एक वेल रिस्पेक्टेड स्कॉलर थे, जर्मन के रहने वाले, मतलब वो बहुत पढ़े लिखे थे लेकिन डिससेटिस्फाई थे, लेकिन उन्हें, अ, मतलब बहुत सारी चीज़ों का ज्ञान था, लेकिन वो उस ज्ञान से परे कुछ और भी करना चाहते थे। उन्होंने लॉजिक, तर्क, मेडिसिन, चिकित्सा, लाज, कानून एंड रिलीजन यानी धर्म को, सब चीज़ों को पढ़ लिया था।
लेकिन उससे अलग भी वो बहुत कुछ पढ़ना चाहते थे, बहुत कुछ समझना चाहते थे। So he decided that to learn black magic, इसलिए उन्होंने ब्लैक मैजिक यानी काला जादू सीखने का निर्णय लिया। His servant Wagner take care of his house and him. जो उसके घर का सर्वेंट था उसका, उसका नाम क्या था? वेंगर, जो कि उसकी केयर करता था, उसकी जो है हर चीज़ों को मानता था, उनके आदेश का पालन करता था और उनके घर का भी ध्यान रखता था। Brings Cornelius and Valdes to him at his behest. वो कॉर्नेलियस और वेल्ड्स को उसके पास लेकर आता है उसके कहने पर, एट हिज बिहेस्ट, उसके कहने पर। जो कॉर्नेलियस और वेल्ड्स हैं वो भी एक अच्छे जादूगर हैं। Valdes and Cornelius also master of black magic, यही कि वो दोनों भी एक अच्छे मास्टर हैं ब्लैक मैजिक सिखाने में। So both teach Faustus to black magic. अब वो दोनों Faustus को ब्लैक मैजिक सिखाने वाले हैं। Faustus begins his new career as a magician. और जो Faustus है वो अपना नया करियर शुरू करने जा रहा है as a black magician. So he summons Mephistopheles a devil. तो वो मेफिस्टोफिल को बुलाता है जो कि एक डेविल है, जो कि एक राक्षस है। Before learning black arts, black art सीखने से पहले Mephistopheles warning about the horror of hell. जो मेफिस्टोफिल है, जो राक्षस है, जो डेविल है, वो Dr Faustus को चेतावनी देता है किसके बारे में? हेल के बारे में, नरक के बारे में। बट Faustus इग्नोर्ड, लेकिन Faustus जो है उसकी कही हुई बात को अनदेखा कर देता है। And tells the devil to return to his master Lucifer, queen of devils, with an offer of Faustus soul in exchange for 24 years of service from Mephistopheles. तो Dr Faustus है वो मेफिस्टोफिल को कहता है कि वो अपनी जो राक्षसों की रानी है, क्वीन ऑफ डेविल्स है, जिसका नाम है लूसीफर, वो कहता है कि तुम लूसीफर के पास वापस जाओ विद एन ऑफर, इस ऑफर के साथ Faustus के, कि Faustus की सोल, Faustus की जो आत्मा है उसके बदले में मेफिस्टोफिल की 24 साल तक उसकी जो है सेवा करेगा, सर्विस करेगा। किसकी? Dr Faustus की। आगे है Mephistopheles returns back to Faustus with words that Lucifer has accepted his offer. तो आगे क्या है, मेफिस्टोफिल वापस जाता है और आकर Faustus से कहता है कि क्वीन ऑफ रानी यानी क्वीन ऑफ डेविल सॉरी, कि लूसीफर ने उसका चैलेंज है, उसकी डील है, वो एक्सेप्ट कर ली है, बट एंड डिमांड दैट, लेकिन उसने एक डिमांड रखी है, Faustus certify the agreement with his own blood, कि Faustus को एग्रीमेंट के ऊपर अपने खून से साइन करने होंगे, यानी सर्टिफाई करना होगा।
But as Faustus attempt to sign the agreement his blood congeals. Congeals का मतलब क्या होता है? यानी जम जाना। कि जैसे ही Faustus ने साइन करने के लिए अपना हाथ आगे बढ़ाया अपने खून से, उसका खून जो है जम गया। As he refusing to sign, और उसने सोचा कि इस डील को मैं ना करूँ। But Mephistopheles fetches some hot coals, लेकिन जो राक्षस था मेफिस्टोफिल वो कहीं से इकट्ठा करके लाया हॉट कोयल्स को। कोला होता है जो उसे कोयल्स कहते हैं, to melt the congealed blood, जिससे क्या हुआ, उसका जो जमा हुआ खून था वो पिघलाने के लिए। And Faustus sign the agreement, और उसके बाद जब उसका खून पिघल गया, जो कोले लाया था मेफिस्टोफिल, उसका खून जमा हुआ पिघलने, पिघलाने के लिए, वो जो है पिघल गया और उसने उस पर साइन कर दिया। And Faustus sign the agreement. As soon as he does so, जैसे ही उसने साइन किए, the words O man fly appear on his arm. जैसे ही उसने साइन किए उसकी बाजू पर ओ मैन फ्लाई शब्द लिखा हुआ आ गया। Faustus think immediately regrets the deal but distracted his worries. तो उसे जब लगा कि मैं ये गलत कर रहा हूँ, ये एक संदेश था, ओ मैन फ्लाई जो है नाम लिखा हुआ है, ये भगवान का एक संदेश था कि वो इस डील पर साइन ना करे, लेकिन वो उसके पास चिंता थी अपनी, वो कुछ नया सीखना चाहता था, इसलिए वो डिस्ट्रैक्ट हो गया, उसने अपने मन को बदल दिया और उस पर साइन कर दिए। वन डे, एक दिन, Faustus ask question to devil. Doctor Faustus ने उस राक्षस से, मेफिस्टोफिल से क्वेश्चन पूछा। क्या पूछा? Where is the place that man call hell, कि वो जगह कहाँ है जहाँ जिसको इंसान हेल कहते हैं, जिसको इंसान नरक कहते हैं। डेविल रिप्लाई, राक्षस ने उत्तर दिया कि एनी प्लेस, वो हर जगह, वेयर गॉड इज नो, जहाँ पर भगवान नहीं है, इज हेल, वो नरक है। Then Faustus ask him next question, तब Faustus ने उससे अगला क्वेश्चन पूछा, अगला सवाल पूछा। Faustus tell to Mephistopheles for a beautiful wife. अब डॉक-, डॉक्टर Faustus ने मेफिस्टोफिल से एक ब्यूटीफुल वाइफ की मांग की। But devil can not do anything, लेकिन राक्षस ने कुछ नहीं किया, which is related to marry. क्यों नहीं किया? क्योंकि जो भी रिलेटेड होता है मैरिज से वो काम वह नहीं करता था, because marriage is a holy ceremony. क्योंकि एक ये जो है मैरिज है ये एक होली सेरेमनी है, यानी एक धार्मिक विचारधारा है, इसलिए उसने इस मामले में कुछ नहीं किया डेविल ने। So devil summons a devil woman instead. तो उसने डेविल वुमेन यानी राक्षसी एक जो प्रजाति की एक महिला होती है उसको बुला दिया। Time was passing and the answer of Faustus questions kept coming. जो समय है वो बीतता गया और Faustus को उसके क्वेश्चंस के आंसर जो हैं मिलते जा रहे थे। आगे है Mephistopheles gives Faustus some books containing all the knowledge of astronomy, star, planet, tree and earth. तो मेफिस्टोफिल ने Faustus को कुछ किताबें दी जिसके अंदर क्या थी, नॉलेज थी किसकी, एस्ट्रोनॉमी की, स्टार्स की, तारों की, प्लांट की, ट्रीज की एंड अर्थ की और धरती की। And every way Faustus thinks to change his decisions, और हर, हर मोड़ पर वह अपने डिसीजन को जो है बदलने की सोच रहा था। आफ्टर सम टाइम, कुछ समय के बाद, Faustus आस्क मेफिस्टोफिल, Faustus ने राक्षस से कुछ पूछा। उसने पूछा हु मेड द वर्ल्ड, कि संसार किसने बनाया है। But Mephistopheles refuse to answer because he does not want to say the name of God. लेकिन उसने कोई प्रतिक्रिया नहीं दी, उसने कुछ नहीं कहा क्योंकि वो भगवान का नाम नहीं लेना चाहता था। कौन? राक्षस। Because he does not want to say the name of God, क्योंकि वो परमात्मा का नाम जो है नहीं लेना चाहता था, क्योंकि हम सभी को पता है कि जो संसार है वो परमात्मा ने बनाया है। This makes Faustus wants to repent again and turn to God. इसी तरह से अब जो Faustus है उसका मन किया अपना मन बदलने के लिए किसकी तरफ? टर्न टू गॉड, परमात्मा की तरफ। रिपेंट का मतलब क्या होता है? अपना मन बदलना। एट दिस, इसी प्रकार लूसीफर, इसी समय Lucifer appears with other devils, और इसी के साथ जो क्वीन ऑफ डेविल थी, जो राक्षसों की रानी थी लूसीफर, वो वहाँ पर प्रकट हो गई अदर डेविल के साथ और भी कुछ राक्षसों के साथ। And tell Faustus not to speak of God, और Faustus से कहा कि तुम भगवान का नाम न मत लो, उनके बारे में कोई भी ऐसी बात मत करो। Faustus afraid and tells Lucifer that he will completely rejected God, और उसने Faustus ने उसको याद दिलाया, उससे भरोसा दिलाया कि वो उसने भगवान को रिजेक्ट कर दिया, मतलब छोड़ दिया है और वो भगवान की शरण में अब नहीं जाना चाहता। आगे है a stable man named, stable man क्या होता है? जो तबेले का आदमी होता है, जो घोड़े वगैरह रखता है। क्या नाम था? Robin Steels. One of Faustus spell book, अब रॉबिन स्पेल, रॉबिन स्टील्स था, उसने Faustus की एक जादू की किताब जो है चुरा ली थी। And tells his friend Raphael, और अपने जो मित्र था उसका रैफे, उसको कहा that they should try to cast some magic, कि हमें कुछ मैजिक करना चाहिए, मैजिक को ट्राई करना चाहिए कुछ करने के लिए।
सो दे समन्स मेफिस्टोफिल, तो उन दोनों ने मेफिस्टोफिल जो कि एक राक्षस था, डेविल था, उसको बुला लिया। डेविल केम, डेविल राक्षस आया, and see the Faustus book on his hand, और उन दोनों के हाथ में Faustus की एक किताब देखी। ही बिकम एंग्री, वो बहुत गुस्सा हुआ। So devil turn Robin and Rafe into animal. तो मेफिस्टोफिल डेविल ने क्या किया कि उन दोनों को एक जानवर में बदल दिया। किसको? रॉबिन और रैफे को। To punish them for their foolishness, और उनकी मूर्खता को देख के, देखते हुए उन्हें जो है पनिश किया, उन्हें जो है दंड दिया। ऑन द अदर हैंड, दूसरी तरफ Mephistopheles ask taken Faustus for a grand long tour, और दूसरी तरफ जो राक्षस था, जो मेफिस्टोफिल था, वो Faustus को बहुत ही लंबे टूर पर ले जा रहा था, ऑफ द वर्ल्ड, संसार के, on a chariot dragon, drawn by dragon. किस पे बैठ के जा रहे थे वो? ड्रैगन पे, क्योंकि जो राक्षस प्रजाति होती है, इनकी जो सवारी होती है वो क्या होती है? ड्रैगन होती है। In order to learn all the secret of astronomy, क्यों, किस टूर पर जा रहे थे, क्या करने जा रहे थे? सभी रहस्यों को, एस्ट्रोनॉमी के सभी रहस्यों को जानने के लिए। फर्स्टली तो वो कहाँ कहाँ पर गए? वो दो जगह गए। फर्स्टली, सबसे पहले they going to pope as court in Rome. सबसे पहले वो पोप के कोर्ट में गए रोम के अंदर, जो कि रोम में है। मेक हिमसेल्फ इनविजिबल, और अपने आप को अदृश्य करके वो वहाँ पर गए, because pope is a good man, क्योंकि जो पोप था वो एक अच्छा आदमी था। So they disturbs the pope banquet following this banquet. तो अब देखिए पोप जो है वो एक अच्छा इंसान था, लेकिन वो दोनों जो थे वो बुरे आदमी थे। तो उन्होंने क्या किया, बैंक्विट यानी भोज को, they disturb the pope banquet, और उन दोनों ने डिस्टर्ब कर दिया किसको, जो वो खाना खा रहे थे उनके भोज को डिस्टर्ब कर दिया यानी बिगाड़ दिया। फॉलोइंग दिस इंसिडेंट, ये घटना करने के बाद they travels through the court of Europe with fame spreading as they goes. ये इंसिडेंट करने के बाद वो अन्य जगह पर गए और जहाँ जहाँ पर वह गए उन्होंने अपना फ्रेम जो है अपनी छाप छोड़ दी वहाँ पर जहाँ जहाँ पर वह गए। सेकेंडली, दूसरी तरफ यानी दूसरी बार जहाँ वे गए, they invited to the court of German emperor Charles V. Charles V जो कि चार्ल्स वी के दरबार में यानी जर्मन में उन्हें इनवाइट किया गया। द एनिमी ऑफ पोप, जो कि पोप का एनिमी था यानी दुश्मन था।
And bad man also. और जो क्या था, एक बुरा आदमी था। कौन? चार्ल्स वी. चार्ल्स वी याद रखिए कि चार्ल्स वी एक बुरा आदमी था और जो ये पोप है ये एक अच्छा आदमी था। Faustus show him his black magic. अब Faustus ने अपने जो है ब्लैक मैजिक उन्हें दिखाने की कोशिश की। And Charles become happy to see his magic. और चार्ल्स बहुत खुश हुआ ये देखकर उनका magic, black magic. But a knight of his court was uncomfortable with his magic. लेकिन उसके ही दरबार में उसका एक सैनिक जो है अनकंफर्टेबल था, यानी उसे अच्छा नहीं लग रहा था उसका black magic. So Faustus repay, उसको रीपे करने के लिए, मतलब उसके, अ, क्या है, Faustus जो है उसे दंड करने के लिए कि उसने ऐसा कैसे कह दिया, the night rudeness, उसके दुर्व्यवहार के लिए, by making horns appears on his head, उसके सिर पर जो है Faustus ने सींग उगा दिए। आफ्टर दिस इंसिडेंट, यह इंसिडेंट करने के बाद Faustus and Mephistopheles goes to a horse traders. ये इंसिडेंट करने के बाद वो दोनों मेफिस्टोफिल और Faustus जो है एक घोड़ों के तबा-, अ, तबादले में गए। Here a man asked to buy his horse, वहाँ पर एक आदमी ने उन्हें घोड़ा खरीदने के लिए कहा। Faustus agrees but tells him not to ride the horse in water. Faustus मान गया घोड़ा खरीदने के लिए, लेकिन उसने एक बात कही कि इस घोड़े को पानी के अंदर ना लेकर जाए। If they did this how horse would disappear, यानी अगर उन्होंने ऐसा किया, पानी के अंदर उस घोड़े को ले गए तो वो घोड़ा जो है वो गायब हो जाएगा। आगे है after the 24 years of his deals with Lucifer came to close. अब जो है 24 इयर्स जो कि उसने डील रखी थी लूसीफर के साथ, वो पूरा होने वाला था समय। वेंगर जो उसका एक सर्वेंट था, वेंगर था Dr Faustus का, is worried, वो बहुत चिंता में था, because he thinks Faustus die soon. वो बहुत चिंता में था, क्या सोच सोच कर कि Faustus जो है मरने वाला है, डाई सून यानी जल्द ही मरने वाला है। Then a group of scholar ask Faustus to call up the spirit of Helen of Greek. अब जो है ग्रुप था स्कॉलर का, यानी उसके जो मित्रगण थे, उन्होंने उसे कहा कि वो हेलन को बुलाए, जो कि एक स्पिरिट थी, जो कि एक भूतिया किस्म की जो औरत कह देते हैं, हेलन थी। Helen is a most beautiful women in hell. जो नरक की सबसे ही ब्यूटीफुल महिला थी वो कौन थी? हेलन। हेलन है उसका नाम। एज Faustus डज, जैसे ही Faustus ने ऐसा किया, then suddenly a old man appear and urges. जैसे ही उसने ऐसा किया, एक बूढ़ा आदमी उसके सामने प्रकट हो गया और उससे रिक्वेस्ट की, उससे अर्जिस की, उससे गुहार लगाई Faustus रिपेंट, कि अपना मन बदल दे, अपना मन बदलने के लिए उससे गुहार लगाई।
Now Faustus decided to repent but suddenly Mephistopheles call him traitor. अब जैसे ही मेफिस्टोफिल, अ, डॉक-, Dr Faustus ने अपना मन बदलने की कोशिश की, तभी जो है मेफिस्टोफिल्स ने उसे क्या कहा Dr Faustus को, ट्रेलर यानी गद्दार, फॉर हिज डिसीजन, उसके डिसीजन पर उसे गद्दार कहा। Faustus assure him that he will not do this, और Faustus ने फिर उससे विश्वास दिलाया कि वह ऐसा नहीं करेगा। Faustus ask devil to make Helen his lover so that her beauty will make remaining me not to repent. अब जो है Dr Faustus ने मेफिस्टोफिल को कहा कि हेलन को उसका लवर बना दे ताकि उसकी ब्यूटी को देखकर वह कभी ना भूले कि उसे अपना मन बदलना है, उसे रिपेंट करना है। And he did not thinks to turn God, और उसे भगवान की तरफ जाना है। आगे है as Faustus day of death near, यानी अब जो है Faustus की डेथ का दिन जो है वो नज़दीक आ रहा था। He tells the group of scholar about the deal which is which he had made with Lucifer. अब Dr Faustus ने अपने मित्रगण को, अपने स्कॉलर को बताया और भी अ, अ, अन्य स्कॉलर को बताया उस डील के बारे में जो उसने लूसीफर यानी एक राक्षस प्रजाति की महिला के साथ की थी। They all go to pray of his soul, और वो अब प्रे करने जा रहे थे उसकी सोल को बचाने के लिए, कहाँ पर, भगवान से। Faustus रियलाइज दैट, अब Faustus को रियलाइज हुआ, ये विश्वास हुआ, he was only one hour left to live, कि अब उसके पास सिर्फ एक घंटा ही बचा है जीने के लिए। He calls out to God saying that one drop of Christ as blood. अब जो Dr Faustus ने भगवान से एक बूंद खून की प्रार्थना की, क्योंकि वो एक बूंद खून ही थी जो उसे बचा सकती थी। But he unable to commit repenting, लेकिन वो अपना मन बदलने में असमर्थ रहा। द क्लॉक स्ट्राइक्स, स्ट्राइक्स क्या होती है, यानी, अ, रुक जाना वहीं पर। अब जो घड़ी है वो बंद हो गई मिडनाइट, बीच रात्रि के बीच में। Faustus टाइम इज अप, यानी Faustus का समय जो है वो पूरा हो चुका था। He cries out making a last promise to burn his black magic books. अब जो है Faustus जो है वो रोने लग गया अब, और उसने अपना लास्ट प्रॉमिस जो है मा-, अ, करने की गुहार लगाई, to burn his black magic books. और उसका प्रॉमिस जो था वो लास्ट प्रॉमिस क्या था कि उन सभी किताबों को, उन काली शक्तियों की सभी किताबों को जलाने का वादा। ए डेविल सराउंडेड हिम, अब उसकी चारों तरफ जो है राक्षस फैल गए, and carries his souls off to hell, और उसकी जो आत्मा है उसको लिया और हेल यानी नर्क में चले गए। इन द नेक्स्ट मॉर्निंग, अगली सुबह, the Faustus dead body finds by scholar. अब जो है Faustus की जो डेड बॉडी है वो उसके स्कॉलर्स को मिले, उनके स्कॉलर्स को मिले, अन्य स्कॉलर्स को, and decided to hold a funeral for him. और फ्यूनरल क्या होता है, अंतिम संस्कार करना, और उन्होंने ये डिसाइड किया अब उसका अंतिम संस्कार जो है किया जाए।
आगे है इन द एंड, लास्ट में गॉड सेज, अब परमात्मा क्या कहते हैं, Faustus is an example not to try to learn unlawful things. अब परमात्मा कहते हैं कि Faustus तो एक उदाहरण है, किस लिए कि उन चीज़ों को कभी ना किया जाए जो प्रकृति के खिलाफ हैं, जो नेचर के खिलाफ हैं। बिकॉज हु डज दिस, कि जिसने भी यह किया है only get sorrow in the end, कि जिसने भी यह किया है उसको अंत में दुख ही मिला है और उसका अंत में नाश ही हुआ है। जो कि लिखी हुई थी ये tragedy Christopher Marlow के द्वारा। तो ये थी आपकी मज़ेदार tragedy जो कि लिखी हुई थी Dr Faustus जी के द्वारा। तो अगर आपकी वीडियो हेल्पफुल करती है, आपके सिलेबस की है, तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और अगर आपको कुछ समझ ना आया हो तो मुझसे पूछ लें, कमेंट कर दें, मैं आपके कमेंट का वेट कर रहा हूँ, मैं ज़रूर रिप्लाई दूंगा। और अगर आपको इसी प्रकार की अन्य पीडीएफ चाहिए तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं, मैं आपको इंस्टाग्राम पर या टेलीग्राम ग्रुप पर आपको ये जो है पीडीएफ आपको सेंड कर दूंगा। तो तब तक के लिए अलविदा, फिर से मुलाकात होगी ऐसे ही अलग टॉपिक के साथ। आप मुझे कमेंट कर सकते हैं अगर आपको कोई टॉपिक चाहिए सिंपल लैंग्वेज में। तब तक के लिए बाय, फिर से मुलाकात हो-, होगी ऐसी ही tragedy, ऐसी ही स्टोरी के साथ। तब तक के लिए देखते रहिए ट्रिपल आर इंग्लिश जोन।